Hello friends, welcome back to my channel. और एक रिक्वेस्ट आई थी कि ma'am twin flame energy update कर दीजिए, तो देख लेते हैं कि आखिर शॉर्ट सी वीडियो बनाते हैं हम, ठीक है, कि आखिर डीएम की करंट एनर्जी क्या है और df की करंट एनर्जी क्या है और फाइनल आउटकम अभी क्या चल रही है इस रिलेशन की। चलिए देख लेते हैं डीएम की करंट एनर्जी आखिर क्या है डिवाइन मैस्कुलिन्स की। ओके, जो कार्ड आए हैं वो देखेंगे यहाँ। एस ऑफ पेंटिकल है हमारे पास, फाइव ऑफ स्वोर्ड्स है और फाइव ऑफ कप्स है हमारे पास। ये है डीएम की एनर्जी। इस वक्त जो डीएम है काफ़ी डिसअपॉइंटेड है, लूज लूज सिचुएशन है, नो प्रॉफिट नो लॉस, और एक मिस करने वाली एनर्जी भी है यहाँ। अपने पार्टनर को मिस कर रही हैं, अपनी लव लाइफ से डिससेटिस्फाइड हैं, सैड हैं, डिसअपॉइंटेड हैं किसी न किसी वे से, but still they want to start. First card is the strongest card. ये सिचुएशन होते हुए भी वो एक स्टेबल न्यू बिगिनिंग अपनी लाइफ में करना चाहते हैं, ठीक है। नो मैटर अभी सैडनेस है या डिसअपॉइंटेड है किसी चीज़ को लेकर या लूज लूज सिचुएशन है कि सिचुएशन उनके फेवर में नहीं है या ना तो उन्हें कुछ खास मिल रहा है ना ही कुछ खोने को है, तो ठीक है, वो ऐसी सी एनर्जी है डीएम की। लेकिन डेफिनेटली एक new beginning, stable stable new beginning करना चाहते हैं अपनी लाइफ में DM. Devil card bottom of the deck. Definitely ये जो <coughs> फाइव ऑफ स्वोर्ड्स और फाइव ऑफ कप्स है, ये हो सकता है अपनी किसी कार्मिक सिचुएशन की वजह से जो है वो डिफीटेड फील कर रही हैं करंटली जो डीएम्स हैं। तो डेफिनेटली यहाँ एक डिफीटेड इस तरीके की एनर्जी है जैसे वो किसी चीज़ में डिफीटेड फील कर रही हूँ, वो वाली एनर्जी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और वो because of यहाँ पे कार्मिक सिचुएशन की वजह से है, ठीक है। लेकिन हालाँकि इस एनर्जी के होने के बावजूद, इस कार्मिक सिचुएशन के होने के बावजूद वो चाहते हैं स्टेबिलिटी। अभी उन्होंने उम्मीद नहीं छोड़ी है, ठीक है, चाहे सिचुएशन जैसी मर्जी है, ठीक है, बट वो उसका भी कुछ एक पॉजिटिव चीज उसमें से बिल्डअप करके दिखाना चाहते हैं। आप ये ब्यूटीफुल टू कार्ड्स देख रहे हैं, सिचुएशन चाहे फेवर में ना हो, कार्मिक सिचुएशन चाहे उनके आसपास चलती जा रही है या चल रही है या what ever, but एक स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग उनके अंदर से उनकी जो इंट्यूशन है उन्हें बता रही है कि एक स्टेबल स्टेबिलिटी और एक न्यू बिगनिंग वो डेफिनेटली उनको पता है कि वो क्रिएट कर लेंगे, ठीक है। इस नेगेटिव सिचुएशन को कैसे पॉजिटिव में बदला जाए इस बात का कहीं ना कहीं उनको पता है। तो बेसिकली वो इस सिचुएशन, ठीक है, इस सिचुएशन से निकल के क्या करना चाहते हैं, एक new beginning, stable. Ten of pentacle money area में भी काफी आगे जाना चाहते हैं, लव एरिया में भी husband wife sort of a family चाहते हैं, एक स्टेबिलिटी चाहते हैं अपनी लव लाइफ में, अपनी लाइफ में, तो स्टेबिलिटी पे उनका फोकस रहने वाला है।
और देख लेते हैं, देखिए थोड़ा आइसोलेट कर रखा है खुद को, ठीक है, ज़्यादा किसी से बातचीत नहीं कर रहे होंगे, खुद पे ध्यान दे रहे हैं। कुछ लोग, कुछ डीएम अभी मेडिटेशन करते हुए भी आप लोगों को नजर आएँगे, ठीक है। कुछ सवालों के जवाब अपने अंदर से पाना चाहते हैं, ठीक है, अपनी सोल में कुछ जैसे झांकना, ठीक है। अभी थोड़ा अलोन रहना इनको पसंद आ रहा है, ठीक है। तो इस तरीके की कुछ एनर्जी है हमारे डीएम की। डेफिनेटली न्यू बिगनिंग तो चाहते हैं, दो दो एसीज आ चुके हैं, देखिए आप। न्यू बिगनिंग चाहते हैं, स्टेबल बिगनिंग चाहते हैं, लव से भरी हुई बिगनिंग चाहते हैं, हैप्पी होम लाइफ चाहते हैं, उसमें स्टेबिलिटी चाहते हैं, एक नई शुरुआत करना चाहते हैं, मनी में भी एक नया उनको मुकाम जो है हासिल करना चाहते हैं। सिचुएशन चाहे कार्मिक और इतनी दर्द भरी हो, लेकिन अपने मेडिटेशन करते हुए, कूल अपने आप को शांत करते हुए, उनको पता है कि मुझे ये न्यू बिगनिंग शुरू करनी ही है, ये चीज़ें अचीव करनी ही है, ठीक है। तो काफ़ी नेगेटिव सिचुएशन होते हुए भी उसे पॉजिटिव वे में सोच रहे हैं डीएम्स। चलिए अब देख लेते हैं आखिर डिवाइन फेमिनिन, इस कार्ड को भी यहीं रख दिया जाए जो ये आए थे, और इसको भी यहीं रख लिया जाए जितने भी कार्ड्स हमने देखे थे। हार्डवर्क कर रही हैं किसी चीज़ को लेकर वो अपने मनी एरिया पे, ठीक है। चलिए अब देख लेते हैं df की एनर्जी, करंट df की एनर्जी आखिर क्या है। ओके, तो यहाँ देखिए टू ऑफ वॉन्ड्स एम्परर। तो यहाँ पे जो df की डिवाइन फेमिनेंस की एनर्जी है कि वो अपने लिए कुछ डिसीजन ले रही हैं। एम्परर अपने अंदर की मैस्कुलिन एनर्जी को एक्टिवेट कर रही हैं, ठीक है। अपनी फ्यूचर्स को लेकर डिसीजन, एक डिसीजन लेते हुए नजर आएँगी। उनकी लाइफ में क्रॉस रोड्स हो सकती हैं, करंटली अपनी लाइफ में किसी क्रॉस रोड से डील कर रही हैं, दो रास्ते हैं उनके पास चलने के लिए, लेकिन यहाँ पे एकदम जस्टिस के साथ जो है वो अपना डिसीजन लेंगी, ठीक है, पूरी प्रैक्टिकल वे में अपना डिसीजन लेंगी। अपने डिसीजन की इंचार्ज खुद हैं, bossy sort of a nature है। कुछ डिवाइन फेमिनेंस ने टोटली अपनी मैस्कुलिन एनर्जी को काफ़ी उभारा है, राइट। तो काफ़ी एक bossy sort of a nature दिख रहा है, स्टबर्न सी एनर्जी है, लिटिल बिट प्राइड ईगो हो सकते हैं करंटली उनके बिहेवियर में, ठीक है। और या बट जस्टिस लविंग पर्सन है, हाई वाइब्रेशन में है डिवाइन फेमिनेंस, और खुद के डिसीजन खुद ले रही हैं, और पैशन की कमी नहीं है, पैशन बहुत ज़्यादा है, हद से ज़्यादा, ठीक है। चलिए और कुछ कार्ड्स निकालते हैं। बॉटम ऑफ द डेक आप देख सकते हैं, यहाँ हमारे पास आया है किंग ऑफ कप्स। तो यहाँ डेफिनेटली लव तो है, लेकिन एक्सप्रेस नहीं कर रही करंटली। जो डिवाइन फेमिनेंस हैं जो कि अपनी हाई वाइब्रेशन में है, ठीक है, वो लव अनकंडीशनल करती हैं, ठीक है, बट एक्सप्रेस नहीं कर रही।
तो पहले जो <laughs> ओके तो पहले जो डीएम की जैसे एनर्जी थी, अब उस एनर्जी में कुछ डिवाइन फेमिनेंस देखने को मिलेंगी, ठीक है। चलिए कुछ कार्ड्स और निकाल लिए जाएं। डिवाइन फेमिनेंस की करंट एनर्जी आखिर क्या है? ओके, काफ़ी कार्ड्स निकल के आए हैं, देख लेते हैं। तो देखते हैं। ओके <laughs> अच्छा ये तो उधर ही था। ओके ठीक है। मून कार्ड और king of wands. Moon card का मतलब होता है हाइड करना, और यहाँ हाइड क्या कर रही हैं अपने इमोशंस को। हमने पहले ही देखा, ये भी गिरा एक और कार्ड। ओके टेम्परेंस है, चलिए लगा लेते हैं इसको यहाँ पे। तो देखिए हाइड क्या कर रही हैं, अपने इमोशंस को हाइड कर रही हैं, बैलेंस कर रही हैं अपने इमोशंस को। कोई जल्दबाजी नहीं है, कोई यहाँ डेस्परेट एनर्जी नहीं है, खुद को बैलेंस क्रिएट करके रखा है अपने इमोशंस का, हाई वाइब्रेशन में है, ठीक है। पेशेंस के साथ अब काम ले रही हैं इस बार, तो या एक बैलेंस्ड एनर्जी देखने को मिलेगी डिवाइन फेमिनेंस की। थोड़ा अपने आप को बैलेंस करते हुए, अपने अंदर के मैस्कुलिन एनर्जी को उभारते हुए, और पहले जैसे लव इतना एक्सप्रेस करती होती थी, अब थोड़ा उस चीज़ को रिस्ट्रिक्ट करते हुए किंग ऑफ वॉन्ड्स दिखा रहा है अपनी इंट्यूशन को सुनते हुए, ठीक है। अपने पूरे पैशन के साथ जहाँ उनकी क्रिएटिव फील्ड है, पैशन जहाँ पे लाई करता है उसके साथ ट्यून इन है। प्लस यहाँ आप कह सकते हैं कि अपनी इंट्यूशन को सुन रही हैं, अच्छी लग रही हैं, अपना ध्यान रख रही हैं, खुद को पैम्पर कर रही हैं, तो या अपनी हाई वाइब्रेशन में है बेसिकली। यहाँ और कुछ खास तो नहीं है। और again bottom of the deck queen of cups. Definitely पहले किंग ऑफ कप आया था, अब क्वीन ऑफ कप है यहाँ पे। डेफिनेटली ये एक परफेक्ट सोलफुल सा कनेक्शन है, दोनों परफेक्ट मैच है और इमोशंस की कोई कमी नहीं है डिवाइन फेमिनेंस की तरफ। तो ये क्योंकि क्वीन ऑफ कप्स यहाँ फिर से निकल के आ गया, तो मुझे ऐसा लग रहा है ये ना डिपेंड करता है प, अ, आपकी ट्विन फ्लेम सिचुएशन पे। कुछ डिवाइन फेमिनेंस बहुत ज़्यादा एक्सप्रेसिव होंगी इमोशंस को लेकर, और कुछ डिवाइन फेमिनेंस एक्सप्रेस करने से रोकेंगी खुद को। और लेकिन यहाँ एक चीज़ जो है वो कॉमन है, वो है अनकंडीशनल लव, राइट। चलिए अब देख लेते हैं फाइनल आउटकम, इस कनेक्शन की आखिर फाइनल आउटकम क्या बनेगी, क्या बनती हुई नजर आ रही है। <laughs> मैंने पूछा क्या बनेगी, धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है ये कनेक्शन, ठीक है, धीरे धीरे सक्सेस की तरफ जा रहा है ये कनेक्शन, आगे बढ़ रहे हैं। यहाँ पे कुछ छोटे छोटे स्टेप या छोटे छोटे चेंजेस आए हैं, बहुत स्लो मूविंग एनर्जी है, धीरे धीरे आगे मूव होता हुआ ये कनेक्शन दिखेगा अभी आने वाले वक्त में। चलिए nine of pentacle, nine of cups, देखिए नाइन बाय नाइन, और फिर से <laughs> क्वीन ऑफ कप्स। तो ये क्वीन ऑफ कप्स, अब ये म्यूचुअल एनर्जी है, ठीक है, दोनों ही अनकंडीशनल लव करते हैं, उसमें कोई शको शुभा नहीं है यहाँ पे। लेकिन टू नाइन्स जो निकल के आए हैं ये दिखा रही हैं धीरे धीरे आगे बढ़ रही हैं, किस तरफ, अपनी इंडिविजुअल ग्रोथ की तरफ। दोनों ही पार्टीज धीरे धीरे सक्सेस की तरफ बढ़ रही हैं और वो सक्सेस का रास्ता आखिर आगे कैसे चल रहा है, देखिए सक्सेस का रास्ता इस तरीके से आगे बढ़ेगा कुछ कि दोनों डीएम df अपनी इनर सेल्फ, अपनी पे इनर वर्क करेंगे, सेल्फ लव करेंगे, सिंगल पावर में, दोनों इंडिविजुअल लेवल पे अपनी अपनी आँखों में एक बेटर पर्सन बनेंगे, ठीक है। यहाँ पे मेडिटेशन का सारा कारवां ये होता है कि आप दूसरों की नज़र में क्या हैं वो इम्पोर्टेंस नहीं रखता है, आप खुद की नज़र में क्या हैं वो चीज़ जो है मायने रखती है, ठीक है। It's all about you, not about others. तो यहाँ दोनों जो डी एम df हैं एक दूसरे की नज़र में नहीं, अपनी अपनी नज़रों में जो है ग्रो कर रहे हैं। तो अपनी नज़रों में ग्रो करेंगे जब दोनों, ठीक है, उस और खुद ही इंडिपेंडेंट होंगे, अपना ख्याल खुद रखने में सक्षम होंगे, जब दोनों को एक दूसरे की नीड नहीं रह जाएगी, जब दोनों एक दूसरे को अपने अंदर से अपने आप को पा लेंगे, एक दूसरे के बिना भी उनको लगेगा कि हम साथ हैं और अपने अंदर से ही वो सेटिस्फेक्शन का लेवल, कंटेंटमेंट का लेवल जब अचीव कर लेंगे, देन उनकी विश कम ट्रू होगी। विश क्या है दोनों की? यूनियन होना, राइट? तो डेफिनेटली यहाँ उनकी विश फुलफिलमेंट होगी, बट उससे पहले अपने पूरे बेस्ट वर्जन, अपने पूरे सही अवतार में दोनों को ही जो भी अपने बुराइयाँ, जो भी अपने अंदर जो भी इश्यूज हैं उनको एलिमिनेट करने की ज़रूरत है, अपना बेस्ट वर्जन बनने की ज़रूरत है, अपने अंदर कोडिपेंडेंसी इशू, इनसिक्योरिटी इशू, सब इशूज से लड़के जब वो प्रॉपर अपने हाई वाइब्रेशन में आ जाते हैं, कंटेंटमेंट वाली फीलिंग अचीव कर लेते हैं, उस वक्त उनका यूनियन होता है। उस वक्त उन दोनों की जो विश है डिवाइन फिर ग्रांट कर देते हैं। तो इस तरीके की कुछ एनर्जी चल रही है। बताइएगा कमेंट सेक्शन में कैसी लगी वीडियो। Okay friends, bye bye.